Hello friends, welcome to Safalta Mantra. और दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का बाल विकास की ये One Liner क्वेश्चंस की क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। और ये बिल्कुल लास्ट पार्ट है, अंतिम पार्ट है। मैं इसके पहले आपको 275 क्वेश्चन तक करा चुका था। आज की क्लास में बचे हुए 25 One Liner क्वेश्चंस को हम लोग कवर करेंगे। मैंने आपको पहले ही बताया था सभी हैंड रिटर्न और पिछले जितने भी एग्जाम्स हुए उनमें पूछे गए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पूरा 300 प्रश्नों का सेट आपके लिए लेकर आए थे, जिसके कि 275 क्वेश्चंस करा दिए थे। अगर आपने ये सभी क्वेश्चंस ना देखे हों तो लिंक नीचे मिल जाएगा। साथ ही साथ 1500 क्वेश्चंस की एक पूरी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है जिसमें आपके सभी सब्जेक्ट के इसी प्रकार के क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो आप उस प्लेलिस्ट में जाकर पुराने क्वेश्चंस को देख सकते हैं और कम से कम समय में जब सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चंस आपको इसके अंतर्गत कराए गए हैं। उम्मीद करते हैं आपको सभी क्वेश्चंस पसंद आएंगे और आप लोग अच्छे से अपनी तैयारी करते रहेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा और पुरानी क्लासेस को भी जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं 276 नंबर क्वेश्चन पर। सीखने का वह मॉडल जो बच्चे की सृजनात्मकता को उत्प्रेरित करता है उसे क्या कहते हैं? सृजनात्मकता होता है क्रिएटिविटी, जो कि उसके अंतर्गत आए हुए खुद के ऐसे विचार जो दूसरों से भिन्न होते हैं, किसी की नकल नहीं होती है, उसे सृजनात्मकता कहते हैं। तो ये सृजनात्मकता बालक में किस मॉडल के कारण आती है? ये दोस्तों रचनावादी मॉडल होता है, यानी कि रचनावादी मॉडल का मतलब भी यही है कि बालक के अंदर कितनी रचनात्मकता है, कितना स्वयं से सीखने की शक्ति है, तो ये रचनावादी मॉडल कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, जन्म के समय लगी चोट या भ्रूण क्षति की वजह से आई मानसिक मंदता क्या कहलाती है? तो दोस्तों इसे चिकित्सा मंदता के नाम से जाना जाता है, जो कि जन्मजात एक प्रकार से कह सकते हैं हम लोग, जन्म से आई हुई चोट होती है या भ्रूण क्षति यानी कि पेट में जब बच्चा होता है उस समय कोई चोट लग जाती है, इसके कारण जो बालक में मानसिक मंदता आ जाती है, ये चिकित्सा मंदता कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं? तो दोस्तों जीन पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत चार अवस्थाएं बताई थी, आपको बहुत बार पढ़ा चुके हैं और यूपीटेट में, सीटेट में 100% दो क्वेश्चन आपको डायरेक्टली यहीं से मिलते हैं। चार अवस्थाएं बताई गई हैं, जिसमें आपकी पहली इंद्रिय ग्रामक थी, याद होगा आप लोगों को, और इसके बाद आपकी होती है पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक, अमूर्त संक्रियात्मक, ये चार अवस्थाएं होती हैं, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, शारीरिक व मानसिक परिपक्व व्यक्ति को क्या कहा जाता है? जो व्यक्ति शारीरिक और मानसिक रूप से परिपक्व हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, उसे किशोर कहते हैं, या किशोर अगर ऑप्शन में नहीं मिलेगा तो प्रौढ़ मिलेगा। इन दोनों में से आपको एक ऑप्शन में जरूर मिलेगा, क्योंकि जैसे जैसे बालक की किशोरावस्था पूर्ण होती है वो उसके अंदर शारीरिक परिपक्वता और मानसिक परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी हो जाती है, वो मैच्योर हो जाता है बालक। मैच्योर बालक को किशोर या फिर प्रौढ़ के नाम से जाना जाता है। प्रौढ़ जो होता है किशोरावस्था के बाद की उम्र कहलाती है, जिसमें कि बालक व्यक्ति इन चीज़ों को समझने लगता है। अगला, जन्म के बाद विकास की दूसरी प्रमुख अवस्था कौन सी होती है? तो दोस्तों देखिए कितना क्वेश्चन घुमाया गया है। पहली अवस्था आपको पहले ही क्या बता दी गई, जन्म। तो जन्म के बाद विकास की दूसरी प्रमुख अवस्था क्या है? तो जन्म हो गया पहली जब, तो दूसरी अवस्था आपकी कहलाती है शैशवावस्था। जन्म से लेकर के दो वर्ष की या तीन वर्ष तक की जो अवस्था होती है ये आपकी शैशवावस्था कहलाती है, जिसमें कि बालक दूसरों पर डिपेंड होता है और अपने स्वयं से ही मतलब रखता है और किसी भी प्रकार के कार्य के लिए हमेशा दूसरों पर डिपेंड रहता है। ये शैशवावस्था कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, चिन्ह भाषा और श्रवण दृष्टि विधियों का, दृश्य विधियों का प्रयोग किस बालकों की शिक्षा के लिए उपयोगी है? तो देखिए चिन्ह भाषा को संकेत भाषा के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि संकेतों के माध्यम से पढ़ाया जाता है इसमें, और श्रवण दृश्य विधियों का प्रयोग किया जाता है। तो ये मंदित श्रवण बालक, यानी कि जो बालक सुन नहीं सकते हैं, किसी ना प्र, किसी प्रकार की उन्हें सुनने में कोई अक्षमता होती है, बोलने में अक्षमता होती है, तो उन्हें इन संकेत विधियों के माध्यम से, श्रवण दृश्य विधियों के माध्यम से पढ़ाया जाता है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, अति संरक्षणशीलता बालक को क्या बना देती है? तो दोस्तों अति संरक्षणशीलता यानी कि बालक पर संरक्षण पूर्ण ढंग, ढंग से जो कार्य किया जाता है उससे बालक आदर्शवादी बन जाता है। अति संरक्षणशीलता बालक को आदर्शवादी बना देती है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, वीर पूजा की भावना किस अवस्था में जागृत होती है? तो दोस्तों वीर पूजा की भावना जो होती है किशोरावस्था में जागृत होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले वर्षों में पूछा गया, किशोरावस्था से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, गर्भस्थ शिशु में संवेदनशीलता का विकास प्रारंभ होता है, कहाँ से प्रारंभ होता है? हमने आपको बताया था जब विकास के बारे में पढ़ाया था तभी पढ़ाया था कि विकास जो होता है सदैव, चाहे वो गर्भावस्था हो चाहे आगे की अवस्था हो, सिर से पैर की ओर बढ़ता है, शीर्षाभिमुख कहलाता है। तो यानी कि सिर से संवेदनशीलता का किसी भी प्रकार का विकास होगा वो हमेशा सिर से पैर की ओर होता है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, लिंग का निर्धारण किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों लिंग का निर्धारण जो होता है ये पिता के द्वारा होता है। गुणसूत्र होते हैं उनमें पिता के, पिता में एक्स वाई पाए जाते हैं, एक्स एक्स और एक्स वाई, जब एक्स एक्स मिलते हैं तो वो बेटी होती है और एक्स वाई से लड़का पैदा होता है। तो यानी कि लिंग का निर्धारण सदैव पिता के गुणसूत्र से होता है, क्रोमोसोम से होता है। अगला क्वेश्चन है, यौन परिपक्वता में किस ग्रंथि का महत्वपूर्ण हाथ है? तो दोस्तों पीयूष ग्रंथि जो होती है प्रमुख ग्रंथि होती है, यह यौन परिपक्वता के लिए जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो दोस्तों पीयूष ग्रंथि को ही मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनः स्नायु विकृति के रोग का क्या लक्षण होता है? तो दोस्तों ये आशंका, आशंका होती है, यानी कि किसी ना किसी प्रकार की आशंका या संभावना, तो ये आपके मनः स्नायु स्थित विकृति जो होती है उसके रोग के लक्षण होते हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं और इसी प्रकार के आपके 300 क्वेश्चन पर्यावरण अध्ययन के भी हैंड रिटन One Liner कराए गए हैं और अन्य सब्जेक्ट के भी कराए गए हैं। अगर आपने ना देखें तो अभी जाइएगा क्लास के एंड में, प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर पुरानी क्लासेस को देखना प्रारंभ कर दीजिएगा।
और निश्चित मानिए इन 300 क्वेश्चंस में से कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन सीधे ऐसे ही पूछ दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, फादर ऑफ मेडिसिन के नाम से किस मनोवैज्ञानिक को जाना जाता है? तो दोस्तों अरस्तु को फादर ऑफ मेडिसिन के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, सामूहिक पागलपन के प्रमाण किस शताब्दी से किस शताब्दी तक मिले? ये दोस्तों 10वीं शताब्दी से लेकर के 16वीं शताब्दी तक सामूहिक पागल, पागलपन के प्रमाण मिले थे, 10वीं शताब्दी से लेकर के 16वीं शताब्दी तक, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस परीक्षण में 10 मसी लक्ष्य या स्याही धब्बा होता है? तो दोस्तों ये रोरसा, हरमन रोरसा स्याही परीक्षण या हरमन रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण है। इसमें 10 मसी लक्ष्य या स्याही धब्बा होते हैं। नाम याद कर लीजिएगा, हरमन रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण इसका नाम है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है। इसका प्रतिपादन हरमन रोरसा ने किया था। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तियों के शारीरिक बीमारियों में कितने प्रतिशत तक दबाव की भूमिका महत्वपूर्ण होती है? तो दोस्तों जो शारीरिक बीमारियां होती हैं इनमें 50 से 70% तक दबाव की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। पूरा सभी क्वेश्चन आपके किसी ना किसी स्टेट या फिर टेट सीटेट के एग्जाम से रिलेटेड ही लिए गए हैं, चुने गए हैं। अगला क्वेश्चन है, किसका अभिप्राय अपने व्यवहार को नियंत्रित करने से है? तो दोस्तों आत्मनियंत्रण, अपने ऊपर आत्मनियंत्रण करना, अपने व्यवहार को नियंत्रित करना कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, किस अभिक्षमता को एएसआई के नाम से, एएसटी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ये अभिक्षमता सर्वेक्षण परीक्षण होता है, इसे एएसटी के नाम से जाना जाता है। एप्टीट्यूड टेस्ट भी इसको कहते हैं, अभिक्षमता परीक्षण एएसटी कहलाता है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभ में आत्मा का प्रयोग किस शास्त्र में किया जाता था? तो दोस्तों दर्शन शास्त्र में आत्मा का प्रयोग किया जाता था। किसमें? दर्शन शास्त्र में। और साथ ही साथ दोस्तों आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है, वो आपको क्लास के एंड में भी पूछेंगे। और अगर आपको इसी प्रकार के मेरे द्वारा तैयार किए गए यूपीटेट सीटेट से संबंधित कंप्लीट नोट चाहिए हैं, पूरी तैयारी करनी है, तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है इक्यानवे चालीस उनतीस डबल जीरो बावन। इस नंबर पर संपर्क करिएगा, आपको पूरी प्रोसेस बता दी जाएगी और इसके बाद आपको सभी नोट्स कम से कम फीस में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, जो कि आपके आगामी सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो नीचे दिए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, असामान्य मनोविज्ञान के आधुनिक युग के जनक कौन थे? तो दोस्तों सिगमंड फ्रायड जो हैं ये असामान्य मनोविज्ञान के आधुनिक युग के जनक माने जाते हैं। इसके साथ ही साथ इन्होंने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत भी दिया है। इसके अंतर्गत इन्होंने तीन चीज़ें बताई थीं, इदम अहम पराहम, ये तीन चीज़ें इन्होंने सिगमंड फ्रायड ने अपने सिद्धांत के अंतर्गत बताई थी। अगला क्वेश्चन है, पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन नामक पुस्तक के प्रकाशक कौन हैं? तो क्रैपलिन इनका नाम है, इन्होंने पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन नाम की पुस्तक लिखी है, क्रैपलिन नाम है, याद कर लीजिएगा।
इसके साथ ही साथ दोस्तों आज का आपका क्वेश्चन है जो मैंने भी ऊपर आपको हरमन रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण बताया था, ये किस प्रकार के परीक्षण के अंतर्गत आता है? ये व्यक्तित्व परीक्षण है या फिर बुद्धि परीक्षण? इसका नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में अधिक से अधिक संख्या में बताना। हरमन रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण किस प्रकार का परीक्षण है, व्यक्तित्व या फिर बुद्धि? अधिक से अधिक संख्या में दोस्तों कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करना। सिर्फ आपके दस मिनट में सभी क्वेश्चंस कंप्लीट करा दिए। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आए होंगे और क्लास भी अच्छी लगी होगी। बचे हुए दो क्वेश्चन जल्दी से देखिएगा और जल्दी से लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किसका तात्पर्य उन विशिष्ट तरीकों से है जिनके द्वारा व्यक्ति अपने अनुभूति को व्यक्त करता है? तो दोस्तों ये आत्म प्रबलन होता है जिसका कि एक विशिष्ट तरीका होता है और इससे व्यक्ति अपनी अनुभूतियों को व्यक्त कर सकता है। अगला द्वितत्व सिद्धांत किसने दिया था? यह द्विकारक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, इसे स्पीयरमैन ने दिया था। इसके अंतर्गत इन्होंने जी और एस नाम के दो फैक्टर बताए थे, एक सामान्य यानी कि जनरल फैक्ट और एक स्पेशल। तो इन्होंने बताया था कि सामान्य और विशिष्ट ये दो प्रकार की बुद्धि सभी बालकों में, सभी व्यक्तियों में पाई जाती हैं, इसीलिए इसका नाम द्विकारक सिद्धांत या द्वितत्व सिद्धांत रखा गया था। स्पीयरमैन ने सिद्धांत दिया था, याद कर लीजिएगा। तो दोस्तों अब अपनी ये पूरी सीरीज का अंतिम क्वेश्चन है, तीन सौवां क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं सभी पुराने क्वेश्चंस आपने देख लिए होंगे, अगर ना देखें तो मिस मत कर देना, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, कहीं ऐसे क्वेश्चन आपको एक ही स्थान पर नहीं मिलेंगे। पुरानी प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, लिंक नीचे दिया गया है। मनोविज्ञान की प्रयोगशाला किस मनोवैज्ञानिक ने स्थापित की थी? तो विलियम वुंट ने 1879 में जर्मनी के लिपजिंग शहर में ये एक प्रयोगशाला स्थापित की थी, जिसका की प्रतिपादन विलियम वुंट ने किया था। मनोविज्ञान की प्रयोगशाला थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। और आज की क्लास के सभी क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो गए हैं। पुरानी कुछ क्लासेस बहुत अच्छी आपके लिए लेकर आ रहे हैं, पर्यावरण की, संविधान की, हिंदी की, संस्कृत की, उन क्लासेस को भी देखते रहिए, पूरी अपनी तैयारी करते रहिए। और मेरे द्वारा तैयार किए गए नोट्स को अगर आपको लेना हो, अगर आपको लग रहा हो कि हाँ नोट्स महत्वपूर्ण है, तो आप इस नंबर पर संपर्क करके पूरी तैयारी के लिए नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। पूरी सिंपल प्रोसेस है, फीस पे करनी है, उसके बाद आपको सभी नोट्स दे दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ऑल the best, बहुत बहुत शुभकामनाएं।